हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic. I am post doctorate in clinical medicine and the metabolic science and I am carrying the 18 year of the experience as a clinical physician. Last two decade से साउथ दिल्ली छतरपुर में एज ए मेटाबॉलिक फिजिशियन मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ और लास्ट टू डिकेड में जो मेरा अपना एक्सपीरियंस है और जो मैं पेशेंट से इंटरेक्ट करने के बाद में जो मैंने चीज़ें फाइंड की हैं और जो क्लिनिकल डेटा हमारे सामने है उसके आधार पे मैं आपको गाइड करूँगा। आ, हमारे जो वीडियो होते हैं उसमें हमारा कोई पर्सनल कुछ नहीं है। हम जो साइंटिफिक रिसर्च है, जो क्लिनिकल डेटा है उसके आधार पर, जो मेडिकल प्रोटोकॉल है उसके आधार पे आपको गाइड करने की कोशिश करते हैं। देखो, सोशल मीडिया पे बहुत सारे लोग अक्रॉस द सोशल मीडिया बहुत सेंसिटाइज बातें करते हैं, बहुत ही चमत्कारिक बातें करते हैं, बहुत बड़े-बड़े दावे करते हैं। आप देखेंगे कि 80% जो आप थंबनेल पे देखेंगे, जो टाइटल होता है वो बहुत ही सेंसिटाइज करने वाला होता है, लेकिन वीडियो के अंदर जो इन्फॉर्मेशन होती है उसका उससे कोई लेना देना नहीं होता है। तो मैं आपको एक रिक्वेस्ट आज करना चाहता हूँ सब लोगों को कि अभी हमारे सामने ना एक अजीब सी प्रॉब्लम आ गई है कि लोग सोशल मीडिया पे या गूगल गुरु पे पढ़ के अपने सिम्टम्स को आ, मतलब एसोसिएट करते हैं और कहीं ना कहीं ये मान बैठते हैं कि उनको ये बीमारी हो गई है। तो आपको ये बिल्कुल भी नहीं करना है। इससे आपको फियर साइकोसिस होगा, इससे आपका डिप्रेशन, एंजाइटी बढ़ेगी और आप कुछ समय के बाद देखेंगे कि आप फिर बीमार हो गए। देखो, जो हम सोचते हैं, जो हम देखते हैं, जो हम विजुलाइज करते हैं, जो हम ड्रीमाइज करते हैं और जो हम रिपीट करते हैं, वही हम लेट एंड अर्ली हो जाते हैं। तो यदि आप ये सोच रहे हैं बार बार कि आपको ये बीमारी हो गई है और उस बीमारी को आप हेयर एंड देयर स्टडी कर रहे हैं, तो आप समझ लीजिए कि कुछ दिन के बाद वो बीमारी आपको हो जाएगी और उस बीमारी के साथ आप डॉक्टर के यहाँ धक्के खाना शुरू करेंगे। तो ये आप प्लीज़ ना करें। आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, जो आप इन्फॉर्मेशन लेते हैं उसको आप नॉलेज ना मानें और जो आप इन्फॉर्मेशन ले रहे हैं आप उसके आधार पे अपना डायग्नोसिस खुद से ना बनाएं और अपना इलाज खुद से ना करें। अब हम दूसरे बात पे आते हैं, क्या एच पाइलोरिक किट लेने के बाद भी जो एच पाइलोरिक इन्फेक्शन ठीक नहीं होता है तो उसका क्या फिर सॉल्यूशन है? बहुत सारे लोगों को एच पाइलोरिक किट वो लेते हैं, एंडोस्कोपी कराते हैं, उसमें एच पाइलोरिक पॉजिटिव आता है, वो किट चौदह दिन का कोर्स भी करते हैं, जो भी प्रिस्क्राइब मेडिसिन होती हैं, जो गैस्ट्रो फिजिशियन के द्वारा दवाई दी जाती है, वो इसको लेते हैं, सारा कुछ करते हैं, लेकिन प्रॉब्लम उनकी ठीक नहीं होती, प्रॉब्लम वहीं रहती है, वैसी ही रहती है। तो आज हम इसको समझेंगे कि इसको कैसे डील किया जाए। देखो, एच पाइलोरिक के बारे में आप फोर पॉइंट्स हैं जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए।
आ, किसी भी इंसान के अंदर H pyloric पॉजिटिव हो सकता है। H pyloric पॉजिटिव होना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, क्योंकि हमारी बॉडी के अंदर आ, अच्छे बैक्टीरिया और बुरे बैक्टीरिया दोनों हैं और बहुत सारे बैक्टीरिया हैं। तो बैक्टीरिया की ग्रोथ होना बुरी बात नहीं है, लेकिन h pylori की ग्रोथ जब ज़्यादा होती है या जब H pyloric एक्टिव हो जाता है तो वो आपको समस्या पैदा करता है। बहुत सारे लोगों को H pyloric पॉजिटिव होता है लेकिन उनको कोई तकलीफ, कोई समस्या नहीं होती है। कुछ लोगों को H pyloric पॉजिटिव आने पे कुछ समस्या होती है, जैसे कि कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, पेट दर्द हो सकता है, वोमिटिंग फीलिंग आ सकती है, क्रैम्प्स आ सकते हैं, वज़न घट सकता है, भूख में कुछ दिक्कत हो सकती है, यानी कि मेटाबॉलिक डाइजेस्टिव चेंज उनको किसी न किसी सिम्टम्स के रूप में रिपोर्ट हो सकता है। अब बात ये आती है कि तो फिर इस समस्या का समाधान क्या है। देखो, पहले ये समझना होगा कि हमें जो हमारे बैड बैक्टीरिया हैं या जो बैक्टीरियल ग्रोथ है उसका जो रेशियो है वो बिगड़ता क्यों है आखिर। देखो, यदि आपके गट के अंदर जो बैक्टीरिया है उसका जो ग्रोथ है, जो उसका कॉम्बिनेशन है, यदि वो बिगड़ रहा है तो कुछ बुनियादी गलतियां आप कर रहे हो। जो लोग पान मसाला खाते हैं, जो लोग स्मोक करते हैं, जो लोग बहुत ज़्यादा मतलब नॉन वेज लेते हैं, जो लोग बहुत ज़्यादा पैकेट फूड या refined form of the food या क्रीम वाला खाना खाते हैं, उन लोगों का गट का जो इन्वायरमेंट है वो एसिडिक हो जाता है। और जब गट का इन्वायरमेंट एसिडिक होगा तो आपको बैड क्वालिटी ऑफ बैक्टीरिया जो है वो उसका ग्रोथ बढ़ जाएगा, h pylori का भी ग्रोथ बढ़ जाएगा। तो सबसे पहले आपको अपने पेट के जो पीएच को ठीक करना है, और पेट का पेट का जो पीएच है उसको ठीक करने का केवल एक ही सिंपल तरीका है कि आप जो फूड है सिक्स टू एट पीएच वाला फूड कंज्यूम करना शुरू कर दें, यानी कि लगभग न्यूट्रलाइज फूड आप खाएं। यानी हमारे गट का जो पीएच है वो लगभग 6.35 और 6.45 के बीच में रहता है। तो अपनी गट के इन्वायरमेंट को आप पीएच को समझिए। जब आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा एसिडिक इन्वायरमेंट होगा तो आपकी बॉडी के अंदर इन्फेक्शंस, आपको इरिटेशन, आपको ड्राइनेस, आपको स्वेटिंग, आपको वीकनेस और ये बैड क्वालिटी ऑफ बैक्टीरिया का ग्रोथ बढ़ जाएगा। तो आप सबसे पहले अपने पीएच को मैनेज करना सीखिए। पीएच को मैनेज करने का सीधा सा तरीका है कि आप वो खाना खाइए कि जो नेचुरल है, जो सीजनल है, यानी आप कोई भी फ्रूट्स खाइए, कोई भी वेजिटेबल खाइए, कोई भी अनाज खाइए। और यदि आपको डाइजेशन की दिक्कत है तो आप अपनी जो दाल है उसको पानी में डालिए सिक्स आवर्स, उसके बाद कुक करिए। और जो आटा है वो मल्टीग्रेन आटा खाइए, यानी कि आप दरदरा मोटा आटा आप खाएं, दरदरा रेशेदार आप खाना आप चुनाव करें। फ्रूट्स खाइए, वेजिटेबल्स खाइए, और जितनी भी नेचुरल चीज़ें हैं उन सबका पीएच नॉर्मल होता है। एबनॉर्मल पीएच और एसिडिक पीएच वाला जो खाना है वो आप बिल्कुल बंद कर दीजिए। तो आप within a two to three months आप देखेंगे कि आपके गट का इन्वायरमेंट सेटल डाउन हो गया है और आपकी जो गट की प्रॉब्लम्स हैं वो भी ठीक हो गई हैं। अब नेचुरली गट के इन्वायरमेंट को ठीक करने के लिए there are some natural medicine, वो आप ले सकते हैं। इसबगोल खाइए, त्रिफला खाइए, एप्पल खाइए, पपीता खाइए, सेब खाइए, मल्टीग्रेन दलिया खाइए, पोहा खाइए, खिचड़ी खाइए, मल्टीग्रेन डोसा खाइए और आ, मतलब आप मल्टीग्रेन चपाती खाइए। तो इस सबसे आपको फ़ायदा होगा। आठ से दस ग्लास पानी पीजिए, नेचुरल फ्रूट्स और natural vegetable, seasonal fruits and vegetable लीजिए, आधा घंटा वॉक करिए और आप अपने को रेगुलेट करने की कोशिश करिए, हाइड्रेट रखने की कोशिश करिए। इसके बावजूद भी आपको समस्या होती है तो आप फिर एक antacid, rabeprazole, domperidone type of the medicine सुबह खाली पेट ले सकते हैं और एक सुक्राफिल सिरप जो आपके अल्सरेशन को, जो आपके बर्निंग सेंसेशन को और जो आपके गट के इन्वायरमेंट को ठीक करने में मदद करेगा, वो टेन एम एल सुबह शाम ले लीजिए। अब गट के इन्वायरमेंट को नॉर्मली पीएच पे लाने के लिए apple, apple juice, coconut, coconut water ये आप लीजिए और जितना भी आप नेचुरल फाइबर रिच फूड खाएंगे उससे आपको फ़ायदा होगा। यदि डाइजेशन का कोई इशू है तो अच्छी क्वालिटी की ग्रीन हरी चटनी बनाइए, वो खाइए जिसमें अदरक हो, लहसुन हो, प्याज हो, टमाटर हो और जिसमें शिमला मिर्च हो और दही हो। ये चटनी का कॉम्बिनेशन रखिए तो इससे आपके एंजाइम प्रमोट होंगे, इससे आपका डाइजेशन प्रमोट होगा, इससे आपको एच पाइलोरिक बैक्टीरिया की जो ग्रोथ है वो वो मिनिमाइज होगी और आपको किसी दवाई की, किसी एंटीबायोटिक की कोई आवश्यकता नहीं होगी। लेकिन ये आपको एक से तीन महीने रेगुलरली करना होगा विद टाइम टेबल, तो आप बिल्कुल नेचुरली ठीक हो जाएंगे और एच पाइलोरिक के बाद की जो दिक्कत है वो आपकी कम्प्लीटली क्योर हो जाएगी। Thank you very much and take care yourself.